हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करना चाहूँगा मेरे चैनल पर और आज का विषय है आसान रात के भोजन व्यंजनों के बारे में। शुरू करने से पहले न भूलें सब्सक्राइब करने या घंटी के आइकन पर क्लिक करने का। नियमित अपडेट्स के साथ सूचित रहने के लिए। यहाँ 10 आसान और स्वादिष्ट रात के भोजन व्यंजन हैं जिन्हें आप तेजी से तैयार कर सकते हैं। शीट पैन चिकन और सब्जियां। एक बेकिंग शीट पर चिकन के पिस्तों या प्रिय सब्जियों जैसे ब्रोकोली, शिमला मिर्च और गाजर रखें। जैतून के तेल से ड्रिजल करें, नमक, काली मिर्च और अपने पसंदीदा जड़ी बूटी या मसाले के साथ चिकन को मसाला करें। 400 डिग्री फ़ारेनहाइट 200 डिग्री सेल्सियस पर 20 से 25 मिनट तक या जब तक चिकन पक जाए और सब्जियां मुलायम न हो जाएं। पास्ता प्रिमावेरा। अपने पसंदीदा पास्ता को निर्देशों के अनुसार पकाएं। एक तलने में जैतून के तेल में कटा हुआ सब्जी जैसे शिमला मिर्च, जुचिनी, चेरी टमाटर को नरम होने तक सेंकें। पके हुए पास्ता को सेंकी हुई सब्जियों, पास्ता पानी की एक बूंद, ग्रेटेड पार्मेजन चीज और ताज़ा पुदीने के साथ मिलाएं। स्टिर फ्राइड श्रिम्प और सब्जियां। एक तलने में तेल को अधिक उच्च गरम करें। झींगा डालें और लाल होने या पक जाने तक स्टिर फ्राइड करें। स्लाइस्ड सब्जियों डालें और नरम होने तक स्टिर फ्राइड करें। सोया सॉस, लहसुन, अदरक और चावल के सिरके की एक बूंद के साथ मसाला करें। केसाडिया। एक तलने में मध्यम आंच पर एक टाटिया को गरम करें। टाटिया के एक आधे में श्रेडेड पनीर और अपने पसंदीदा भराव जैसे पके हुए चिकन, बीन्स, मिर्च और प्याज छिड़के। टाटिया को आधे तक बांधें और दोनों तरफ से सुनहरा होने तक पकाएं। साथ में सालसा, ग्वाकामोल और साउर क्रीम के साथ परोसें। वन पॉट चिकन और चावल। एक बड़े पॉट में तेल में कटा हुआ चिकन ब्रेस्ट को भूरा करें। जब तक नरम न हो जाएं, कटी हुई सब्जियों जैसे प्याज, गाजर और शलरी डालें। चावल, चिकन और आपकी पसंदीदा मसाले को मिलाएं। चावल पक जाएं और तरल पूरी तरह से अवशोषित हो जाए। कपरीज सलाद। पके हुए टमाटर और ताज़ा मोज़ेरेला चीज़ को स्लाइस करें। टमाटर और मोज़ेरेला के स्लाइस को एक प्लेट पर एकत्रित करें। बालसामिक ग्लेज, जैतून का तेल ड्रिजल करें और ताज़ा तुलसी पत्तियों से छिड़के। स्वाद के लिए नमक और काली मिर्च मिलाएं। ग्रिल्ड चीज और टमाटर सूप। अपने पसंदीदा रोटी और पनीर के साथ एक क्लासिक ग्रिल्ड चीज सैंडविच बनाएं।
डिपिंग के लिए एक टमाटर सूप के साथ परोसें। टाको सलाद। एक तलने में ग्राउंड बीफ को टाको सीजनिंग के साथ भूनें। पके हुए मांस को सलाद के पत्तों के ऊपर परोसें और अपने पसंदीदा टाको टॉपिंग जैसे कीस, सालसा, एवोकाडो और क्रश्ड टोर्टिया चिप्स के साथ शीर्ष करें। साथ में साउर क्रीम या रांच ड्रेसिंग ड्रिजल करें। सब्जी फ्राइड राइस। राइस को निर्देशों के अनुसार पकाएं और उसे ठंडा होने दें। एक बड़े तलने में अंडे को घिसें और उसे अलग करें। तेल में कटी हुई सब्जियां जैसे गाजर, मटर, मकई और हरा प्याज को नरम होने तक सेंकें। पके हुए चावल, अंडे, सोया सॉस और सेसमी तेल को तलने में डालें जब तक गर्म न हो जाए। आखिरकार मेडिटरेनियन हमस प्लेट। एक प्लेट पर विभिन्न मेडिटेरेनियन प्रेरित तत्वों को संयोजित करें जैसे हमस, जैतून, ककड़ी, चेरी टमाटर, फेटा चीज और पीता ब्रेड। डिपिंग के लिए ट्ज़ात्ज़िकी सॉस या ग्रीक दही के साथ परोसें। ये व्यंजन तेज, तैयार करने में आसान हैं और जब आप बिजी दिनों में एक स्वादिष्ट रात के भोजन की इच्छा करते हैं तो ये एक उत्कृष्ट विकल्प हो सकते हैं। इन्हें अपने पसंदीदा अवधारणाओं और स्वादों के साथ अनुकूलित करने के लिए बेफिक्र महसूस करें। यदि आपके पास किसी भी प्रकार के वीडियो के बारे में सुझाव हैं तो कृपया उन्हें टिप्पणी अनुभाग में साझा करें। इस बीच अगले वीडियो पर आप सभी को देखता हूँ।